Hello Friends, आज का वीटियो आपके लिए काफी इंफिमिटिव होने वाला है क्योंकि हम बात करेंगे तो आज हम बात करेंगे Tata की जबर स्कीम के बारे में जिसने अपने निवेशेकों को 18% का आसपास का रिटर्न दिया है एक बहुत शांदार रिटर्न दिया है जहां Tata का नाम होता है वो signify करता है एक honest business को एक भरोसी के नाम को तो Tata EMC इसको manage करती है और इस fund का नाम है Tata Digital India Fund इस fund का objective long term capital appreciation है यानि कि लंबे समय के लिए ये fund निवेश करता है IT companies में है और उससे capital appreciation या फिर return generate करता है ये fund equity category को belong करता है और technology sector में mainly निवेश करता है इसका benchmark Nifty IT है इसकी fund manager मीता शेती है मीता शेती काफी समय से इस fund को manage कर रही है किसी भी fund में अगर fund manager ज़्यादा समय के लिए manage करता है तो उससे पता होता है कि इस fund की moment क्या है कैसे इसको manage करना है तो आपके लिए ये plus point है कि इस fund की manager 2-3 साल से इसको manage कर रही है तो ये इसके लिए positive बात है तो इस video में हम जानेंगे कि क्या आपको इस fund में निवेश करना चाहिए या नहीं क्या इसकी details है, क्या वो बारीकिया है जिस पर आपको ध्यान देना चाहिए इसका return क्या रहा है, इसमें risk क्या है और क्या इसकी investment से related बारीक बाते हैं जिस पर आपको ज़रूर ध्यान देना चाहिए तो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को subscribe करें पसंद आई तो like और share भी करें तो इस fund की nav है और अगर आप इस fund की performance देखें तो ये fund स्टार्ट हुआ था 2015 में और उस समय इसकी nav थी 9 रुपी के आज़ पास और तब से लेकर अब तक इस fund में एक upward swing रहा है 2020 के बाद लगातार इस fund ने बहुत ही उंदा performance दी है और इसकी nav हो गई 40.69 के around 2022 में इसके बाद इसने गिरावट दर्च की और यहाँ पर आपको एक buying opportunity है कि आप इसको lower level पर खरीद सकते हैं इसका asset under management 5888 के around है जो कि आपको ज़ादा बड़ा नहीं लग रहा है लेकिन यह एक sectorial fund है तो sectorial fund में ज़ादा asset under management हो तो उसको manage करना कभी-कभी थोड़ा मुश्किल हो जाता है लेकिन इस समय पर इसका AUM आप ठीक consider यानि कि positive sign पर इसको consider कर सकते इस fund का expense ratio 2.02% है अगर expense ratio 1.5% से ज़ादा होता है तो वो अकसर higher side पे या फिर higher ratio में consider किया जाता है यह fund start हुआ था 28 December 2015 को और तब से इसका return जो रहा है 18.18% तो अगर इस fund की return की बात करें आप अगर सिर्फ मात्र 10,000 की SIP इसकी inception date पर start करते तो monthly SIP हम इसमें consider कर रहे हैं और इसका जो return हमने लिया है वो 18.18% लिया है जो की इसका since inception return है और अगर मात्र आप 5 साल के लिए अपनी SIP इसमें करते तो आपकी investment हो जाती 6 lakhs की तो इस पे आपकी total value होती वो होती 9 lakh 62 के around तो 6 lakh रुपे लगा के आप क्या 10 lakh के करीब का फूपस इसमें इखटा हो जाता अगर एक आसान भाष्या में समझे तो 6 lakh अगर आप 5 साल में इसमें जोडते तो आपको 4 lakh का इस पर profit होता और अगर मात्र 1 lakh के आप लमसम investment करते इसकी inception date पर तो expected rate of return हमने लिया 18.18% अगें जो इसने real return अपने इस tenure में दिया है उसी को हमने consider किया है और सिर्फ आप 5 साल के लिए करते value हो जाती वो हो जाती 2 lakh 30,000 के around 1 lakh आपकी invested amount और आपका जो return रहता वो 1 lakh 30,000 के around रहता इस fund में minimum आप 5000 से investment start कर सकते हैं लमसम investment और SIP मात्र आप 150 रुपे से 1500 रुपे से शुरू कर सकते हैं अब इस fund के portfolio के बारे में जान लेते हैं तो आप देखेंगे कि इसने जो major investment है वो सभी नामी गिरामी IT sector की companies में है तो आप देखेंगे Infosys और TCS में इसकी major investment है 25% और 13% तो इस fund का अगर आप शुरू की 5 companies हैं चार companies हैं उसी में इसकी major investment है तो जैसा ये 4-5 companies perform करेंगी उसकी performance इस fund के overall performance रहेगी sector allocation की बात करें तो ये technology sector का fund है तो ये technology sector में ही जादतर invest करता है asset allocation की बात करें तो ये equity में 91.59% क्योंकि ये equity fund है तो इसकी major investment equity fund में 91 के around बाकी इसकी cash or cash related components में है और अगर आप equity sector में invest करते हैं और किसी sectorial fund में invest करना चाहते हैं से पहले आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि sectorial funds हमेशा बहुत ही जादा risky fund होते हैं और अगर आप इन funds में invest करते हैं तो हमेशा आपको एक लंबे समय के लिए invest करना चाहिए और आपको उसका portfolio देख लेना चाहिए कि क्या उसका portfolio है तो आप इसके portfolio में आपने देखा होगा जादा तर इसमें large cap stocks ही हैं कोई mid cap या small cap funds इसमें जादा नहीं है क्योंकि जितना जादा mid cap और small cap आता है उतना जादा risk बढ़ जाता है तो कहीं ना कहीं large cap companies में invest करकर इस fund ने अपनी overall risk को कहीं ना कहीं कम करने का एक कोशिश की है एक भरोसा दिखाया है तो top sector companies जैसा perform करेंगे इस fund का performance वैसा ही रहेगा तो इस fund के लिए हमारी तरफ से एक green signal है आप इसमें अगर आप sectorial fund में थोड़ा जादा risk लेकर risk appetite पर invest करना चाहते हैं equity sector में तो आप इस fund में invest कर सकते हैं thanks for watching our video अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें for more updates please press the bell icon so let's get started with multi-cap wealth